आचार सहिता के चलते बुल्धाना के बालापुर नाका रोड़ पर नाका बंदी के दौरान इनोवा गाड़ी में से करीबन 6,93,000 रुपे बरामत किये गए और वाहन चालग को हिरासत में लिया गया आकिर कौन था वो शक्स देखते हैं इस खबर के जरीए आचार सहिता लागो होने के बाद से लोकसबा चुनाव के दौरान होने वाली गड़बडियों को रोकने के लिए चुनाव विभाग द्वारा अलग-अलग टीमों का गठन कर उन्हें यह आदेश दिया गया है कि सभी हाईवे पर आने जाने वाले वाहनों पर नजर रखी ज एक इनोवा गाड़ी को रोका गया और उसकी जाच की गई जाच के दौरान उन्हों ने उस गाड़ी में से करीबन 6,93,000 रुपए बरामत किये जिसके बाद स्थिरनिगरानी टीम ने पैसे जक्त कर इनोवा गाड़ी के वाहनचालों को पूछताज के लिए हिरासत में लिय पूछताज के दौरान वाहनचालक ने बताया कि वो यह पैसे भवानी पेट्रोल पंप पर देने जा रहे थे उसने यह भी बताया कि उसका ट्रांसपोर्ट का बिजनिस है मगर अपनी इस बात को साबित करनी के लिए वाहनचालक के पास कोई दस्तावेज नहीं थे जिसके चलते बुलढाना के चुनाव अधिकारियों ने पैसे जब्त कर उन पैसों को नकदी निर्वाचन विभाग के पास भेज दिया इस दोरान बुलढाना के चुनाव अधिकारी ने अधिक जानकारी दी शॉपए इतने रकम उन्हें वहाँ मिली है उस रकम के बारे में वहांचालक के पास चोकशी की तो उन्हें ऐसा पता चला कि वह रकम वह भवानी पेट्रोल पंप यहां पे पेइमेंट के लिए प्रकी उनका ट्रांसपोर्ट का बिजनस है और उसके लिए वो रकम वहाँ जमा करने के लिए लेके जा रहा था लेकिन वो रकम के बारे में उनके पास कोई भी डॉक्यमेंट नहीं थे तो नियम के अनुसार हमारी स्टाटिक सर्विलेंस टीम ने वो रकम जबत कर लिए वो रकम और उसका जबती नामा वो टीम ने यहां इलेक्षन नियंदरन कक्ष में जमा कर दिए उस रकम का विवरण है इस प्रकार है दो हजार के दोसो चीचांतर नोट पास्वरुपई के 247 नोट 200 रुपए के 17 नोट, 100 रुपए के 112 नोट, 50 रुपए के 54 नोट, 20 रुपए के 9 नोट और 5 रुपए के 4 नोट ऐसी 6,93,000 की टोटल रकम है वो रकम अभी हमगाओ के ट्रेजरी में जमा करती जाएगी और ये पंचनामा और रिपोर्ट जिला नियंतरन जो हमारी समीति है उनके यहाँ ये पंचनामा और रकम उनके पास भीजा जाएगा और जो हमारी समीति है जिले की वो जो डॉकिमेंट्स प्रोडूस करेंगे उसके हिसाब से उस पर निरने लिया जाएगा और अगर योगी रहा तो रकम वो छोड़ दी जाएगी या आगे की कारवाई नियम के अनुसार की जाएगी धन्यवाद